तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े इंटर्न्स pubg the mobile game play video में। अब देखो फ़िलहाल मैं अमेजिंग पार्क जा रहा हूँ और यार यहाँ पे दो सौ कौड़ आई होती है। और यार मानो या ना मानो उतरते ही दो सौ कौड़ मिलना यार दिल पे जो खुशी होती है ना बहुत अलग लेवल पे होती है। खैर यहाँ पे मैं उतरता हूँ और उतरते ही एक ही मिलती है।
ओ भाई ये क्या हो गया?
लेकिन मैं बस एक बंदे को नोक कर पाता हूँ, लेकिन बाकी बंदे भी निहत्ते और नंगे भग रहे तो उन्हें भी पकड़ेंगे। और यार जब भी मैं अमेजिंग पार्क उतरता हूँ मैं पूरी जान लगा देता हूँ यहाँ ऊपर पे लैंड करने की, क्योंकि ये जगह में एक ना एक गन पक्का पक्का मिलती है और मजा आ जाता है यार ऊपर से नीचे पेटी बनाने में मजा टाइप आ जाता है।
और
और ये मेरे ख्याल से अलग अलग स्क्वाड के अलग अलग बंदे होते हैं, क्योंकि यार चार से ज्यादा हो चुके हैं ये।
कितने बंदे हैं बे? आजा भाई चल आजा।
और जहाँ तक मुझे लग रहा है यार ये लोग रिवाइव हो चुके थे। खैर जो भी हो, आगे ठीक जहाँ पे मैं उतरा था वैसे ही एक और जगह है आगे, और वहाँ पे बंदे बैठे पड़े हैं बिल्कुल। और देखो यार कार 98 पड़ी है तुम्हारे भाई पे अभी।
हो रहा देख हाँ, ऊपर दो बंदे। ओह नाइस वन।
अब देखो स्कोप के नाम पे मेरे पे सिर्फ होलो पड़ा होता है, लेकिन ढीठता इतनी थी मैंने सोचा यार कोशिश करके देखते हैं क्या पता लग जाए गलती से हेडशॉट। तो बंदा मेरे ख्याल से लेट के साइड में रेंग रहा होता है और सीधा सर पे लगती है। और अच्छा हुआ यार लेवल तीन का हेलमेट नहीं था, मजा टैप आ गया। अब देखो स्नाइपिंग शुरू होते ही, मैच के शुरू होते ही लग गया हेडशॉट। तो इससे सिर्फ एक ही बात मुझे पता चलती है कि यार इस मैच में मैं स्नाइपर चला सकता हूं, क्योंकि देखो पहला हेडशॉट लग गया तो यार बाकी भी लग सकते हैं। हेडशॉट की किस्मत बढ़िया चल रही है अभी के लिए।
अबे क्या नेड कर रहा हूँ यार मैं। ओ लॉल नाइस। अब मुझे अबे रिबॉन्ड हुआ था नेट, पता नहीं कहाँ कैसे वहाँ गया लॉल। उल्टा हो रहा है मेरे साथ।
अब यहां पे देखते हैं सीन क्या हुआ। हमारे भाई ने नेट उठा के कहीं और पे ही फेंक दिया, उसके बाद भी उसके बाद भी बंदा नेट से नॉक हो गया। उसके बाद मैं आता हूं, मैं बंदे के मुंह के सामने पांव के नीचे भी नेट कर दूंगा ना भाई, बिल्कुल सही जगह पे। उसके बाद भी नहीं बंदे ठिलते हैं। जैसे कि यहीं पे देख लो, मैंने सोचा यार मैं भी किस्मत चलाऊंगा अपनी, क्या पता मेरे से भी नॉक हो जाए। कद्दू कोई नॉक नहीं होगा। अब देखो ऊपर चार बंदे बैठे पड़े हैं और तुम्हारा भाई उड़ उड़ के पेलेगा इन्हें।
ये नीचे आ गया मैं।
अबे यार। लॉल नाइस
और यहाँ पे कूद कूद के उड़ उड़ के यार चार बंदे पेल देता हूँ मैं। अब मैं मानता हूँ ये जगह बहुत ही बढ़िया है, लेकिन इतनी भी बढ़िया नहीं है कि यार चार बंदे यहीं पे बैठे पड़े हैं और कोई उड़ के आएगा तो भी बच जाएँगे। और यार उड़ उड़ के पेलने में ना अलग ही लेवल के मजे आते हैं। खैर यहाँ पे आठ किल हो चुके हैं और आगे जाएँगे और आगे जाके यार स्नाइपिंग और भी ज्यादा देखने को मिलेगी, वो भी महँगी स्नाइपर से AWM मिल जाएगी तुम्हारे भाई को। लेकिन इससे पहले कि मैं आगे जाऊँ और गलती से हेडशॉट चिपकाने शुरू करूँ, हम धैड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्स बेट, जिसकी मदद से आप कई सारे मिनी गेम्स खेल सकते हो और मिनी गेम्स खेल के पैसे अर्न कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको आपके पहले डिपॉजिट में सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। और अगर आप इस ऐप में रजिस्टर करते हो तो यार उसके बाद मुझे insta पे मेंशन जरूर कर देना फोटो डाल के, ताकि मैं आपको एक गिफ्ट कार्ड दे सकूँ। हर दो दिन में एक लकी बंदे को गूगल गिफ्ट कार्ड मिलेगा, जिसकी मदद से आप यूसी खरीद सकते हो या फिर सुपर चैट में उड़ा सकते हो, आपकी मर्जी है। तो भाई लोग यार अगर आपको इस चीज का शौक है, इस ऐप को ट्राई करके जरूर देखना और क्या पता आप गिफ्ट कार्ड भी जीत जाओ। इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, रजिस्टर करने के बाद मेंशन जरूर करना मुझे। और फिलहाल के लिए मैं ये यस नया आ चुका हूं।
निकल रहा।
अब देखो ये जो यस नया ये जो जगह है यार, यहाँ पे आना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बिल्कुल भी। लेकिन यहाँ पे इस मैच में मैं हर जगह, मैं मजाक भी नहीं कर रहा, मेरे ख्याल से हर जगह गाड़ी घुमा चुका हूँ भाई, कोई बंदा नहीं मिला। और यस नया इसलिए आया क्योंकि यार फ्लेयर चली थी, फ्लेयर के पास गया, एक बंदा नहीं वहां पे। खैर यहाँ पे आता हूं और यहाँ पे बंदे बैठे पड़े हैं। अब देखो यहाँ पे एक बंदा बग्गी लेके साइड में भाग गया था, वो साइड से गोलियाँ पेल रहा था और मैं किल चोरी कर गया उसकी। और ये जो सामने एक सस्ता पेड़ पड़ा है, इसी के पीछे बैठे पड़े हैं भाई। और यार भाई पे खार 98 पड़ी होती है, देखो क्या होता है। और मैं हमेशा ये सोचता था यार कि मैं बहुत ढीठ बंदा हूं, लेकिन यार मेरे को टक्कर देने ये भाई आ चुके हैं यहाँ पे। देखो मुझे भी गोली लगती है, उसे भी गोली लगती है, मैं तो हूं ढीठ, मैं बोलता हूं यार मैं तो पीक करूँगा उसके बाद भी, भले ही नॉक हो जाऊँ। मैं दोबारा पीक करता हूं ये सोच के कि यार जब वो हील करके पीक करेगा मैं डेड पैड पेल दूँगा उसे। लेकिन बाद में मुझे पता चलता है ये बंदा भी पीकी करके बैठा होता है भाई। मतलब ढीठता यार दोनों की बराबर थी मेरे ख्याल से, लेकिन फर्क इतना होता है भाई, दो शॉट मारते उसकी दोनों गोली लगती है, लेकिन सर पे नहीं लग पाती। और मैं एम फोर चलाता हूँ और यार किस्मत सही चलती है यार, सीधा सर पे हेडशॉट वगैरह लगते हैं और बंदा सीधा ठिल जाता है। और भाई को पेलने के बाद इधर ड्रॉप पे आता हूँ। और हाँ भाई लोग, आप पे मौका है पोको मोबाइल फोन जीतने का, क्योंकि तुम्हारा भाई उसका गिव अवे कर रहा है रिहो टीवी पे और बस एक का दिन बाकी है, फिर फाइनल मैच हो जाएगा। तो यार वहां पे मुझे फॉलो करना मत भूलना, डेली रात के नौ बजे से लाइव स्ट्रीम करते हैं और उसके बाद एक कस्टम होता है जिससे आप फाइनल में खेल सकते हो पोको के। तो यार ज्वाइन करना मत भूलना, रिहो टीवी की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
लॉल भाग गया बे।
अब यहाँ पे एक बाइक वाला बंदा आता है, अपने टीममेट को यहीं छोड़ देता है और बाइक लेके कल्टी हो जाता है। बहुत तेज चलती है बाइक। खैर जो भी हो, हम ढीठ हैं तो हम पीछा करने लगते हैं और यहीं होते हैं हमारे भाई।
ये रहा। हील कर रहा था।
और यार मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन जब भी मैं ये, ये सप्रेसियोर यूज करता हूं यार, खासकर एम फोर में, ऐसा लगता है कि यार डैमेज कम हो गया। और डैमेज कम होने के साथ साथ ऐसा लगता है भैया रिकॉइल आसमान छू रहा है, बिल्कुल ही संभाली नहीं जा रही गन। वैसे मुझे नहीं लगता सही में ऐसा कुछ होता है, लेकिन यार फीलिंग टाइप आती है। आपको कैसा लगता है ये सप्रेसियोर पेलने के बाद अपने एम फोर वगैरह में, मुझे कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि यार मैं तो भैया खाली चलाऊंगा सप्रेसियोर हमसे ना हो पाएगा। खैर जो भी हो, इस बंदे को यहीं पे पकड़ने के बाद आगे की तरफ जा रहे हैं और आखिरकार, आखिरकार जाके हमें बंदे मिलना शुरू होते हैं। देखो कहाँ होते हैं बंदे।
भाई साहब ये तो इधर ही है।
और इधर बगल में यार गोलियां पूरे जोश में चल रही होती हैं, इसका मतलब कम से कम छह सात बंदे बैठे पड़े हैं। तो मैं दूर गाड़ी रोकता हूं पहले।
बैक के लेफ्ट में।
और देखो दो बंदों को गलती से नॉक करने के बाद दूर रुका नहीं जाएगा हमसे, तो यार गाड़ी लेता हूं वहां पे ठोकूंगा और दिक्कतें बहुत बढ़ जाएंगी वहां पे।
वाह।
अब यहां पे हम दोनों को पता है कि यार काफी सारे बंदे बैठे हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारे भाई पेटी लूटने जा रहे हैं ओपन में, वो भी वो पेटी जो दूर पड़ी है।
घर वाला लास्ट है ना चलो।
और भाई लोग यार ये वाले गलती से हेडशॉट के लिए लाइट ठोकना मत भूलना। नेट फटता है, धुआँ धुआँ होता है, मुझे कद्दू कुछ नहीं दिख रहा होता। उसके बाद अचानक से बंदा दिखता है धुएँ के पार और सीधा सर पे गोली पड़ती है। और हम सबको पता है यार ये हेडशॉट गलती से लगते हैं मेरे सारे, लेकिन यार बहुत कम होती है ऐसी गलतियाँ, तो लाइक जरूर ठोकना, बिल्कुल ठोक के नीला टैप कर दो, मजा टैप आ जाएगा बिल्कुल। और यहाँ पे जो भी बंदे बैठे होते हैं आखिरकार जाके, आखिरकार जाके खत्म होते हैं। मतलब पूरे मैच के शुरुआत में घुमाता गया गाड़ी, हर जगह घुमा दी गाड़ी, कोई भी नहीं मिला, लेकिन आखिर में जाके इतने सारे बंदे एक साथ मिल रहे हैं कि क्या ही बताऊं। अब यार यही होता है pubg में, जो भी एक्शन होता है आखिर के टाइम पे ही होता है आजकल।
अभी मैंने देखा था यार। Because
और थोड़ी देर बाद ही मुझे पता चल जाता है कि यार मैं बहुत गलत हूं, बंदे खत्म क्या, बंदे आना शुरू हुए हैं अभी। यहाँ पे ढेर सारे दबा दबा के बंदे आते हैं। खैर जो भी हो, ऊपर गोलियां दबा के चल रही होती है, तो मैं इस घर पे चढ़ता हूं और देखता हूं सीन क्या चल रहे हैं।
भाई लैग हो रहा है। वाओ।
और यार मैं हमेशा ये सोचता हूं कि ऐसा लैग मेरे साथ क्यों नहीं होता। एक बंदा अकेले हजार हजार गोलियां चला जाता है और जहां तक मुझे पता है यार डैमेज भी होता होगा उन गोलियों से। मैं भी चलाना चाहता हूं हजार गोलियां। और इसको पेल के फिर से दिमाग में मेरे ये बात आती है कि यार चलो भाई खाली हो गई ये जगह, और फिर ये होता है। और इस मैच में यार हर किसी को बाइकें ही मिल रही हैं और हर कोई मेरे से बच के भग जा रहा है। खैर जो भी हो, यहाँ से एक बाइक भग के जाती है, पीछा मैं करता नहीं यार। देखो उस बाइक को ढूंढना बहुत दिक्कत हो जाएगा, बाइक बहुत ज़्यादा तेज चलती है। और ये एक मेरा बढ़िया बहाना है आलसी होने का, है ना, लूट चाहिए थी यार तो यहीं पे बैठ गया मैं। लेकिन जोन यहीं पे बन रहा होता है तो बंदे यहीं पे दोबारा आते हैं और अभी पता चलता है कि सामने जो घर है वहां पे भी बंदे आ चुके हैं। तो करना क्या है यार, आलस को साइड हटाना पड़ेगा और ये जो सामने बंदे बैठे हैं इन्हें पेलने की तैयारी चालू करनी पड़ेगी। और यार मेरी किस्मत हेडशॉट के मामले में तो ठीक ठाक चल रही है, लेकिन जोन के मामले में ना बहुत दुख होगा आगे।
नहीं दूसरा कहाँ है?
बाइक आ गई। ये पूरी स्क्वाड आ गई।
और यहाँ मैं सोच रहा था कि यार बाइक वाले भक्के निकल लिए, लेकिन बाद में पता चलता है जो पीछे घर पे बंदे बैठे हैं वो बाइक वाले के टीममेट हैं। तो हाँ, बाइक वाले भी आ चुके हैं। अब बस इंतजार कर रहा हूँ इनमें से कोई बंदा ढंग से पिक करे, मैं ढंग से बंदे नॉक करूं, फिर यार अंधा रस करेंगे। और जहां तक मुझे पता है यार सामने चार बंदे बैठे पड़े हैं और उसके ऊपर से ताकि मैं हेडशॉट ना पेल पाऊं ये लोग समोक बना देते हैं घर के अंदर।
अबे बाकी के दो कवर क्यों नहीं देते थे?
और ये बंदे घर के अंदर भी बैठे पड़े हैं और घर के बाहर भी बैठे पड़े हैं, लेकिन पीक कोई ढंग से नहीं कर रहा है। खैर जो भी हो, हम भी अभी भक्के रस नहीं कर सकते क्योंकि भक्के रस किया तो ये भगते हुए पेटी बना देंगे हमारी। तो इनका एक टीममेट क्या करता है, राइट वाले घर पे आ जाता है, राइट वाले नीले घर पे। तो मैं नेट करने की नाकाम कोशिश करता हूँ, हमेशा की तरह मेरा नेट नहीं पड़ता, लेकिन उसके बाद जो पीछे घर पे बैठे पड़े होते वो बंदे पीक पाक करते मेरे पे और यार मौका मिल जाता है अपने को। और यहाँ पे मैं गलती से हेडशॉट पेल पेल के दो बंदे नॉक कर देता हूँ और टाइम आ गया है इस बंदे को पकड़ने का जो ये सामने वाले नीले घर पे बैठा पड़ा था।
जस्ट आगे ही आ जाओ। चले। वो बाहर आ गया।
और यहाँ पे तांबे पे सुहागा करने के लिए यार पीछे से भी कोई गोली चला रहा था, तो हम सीधा यहाँ आते हैं।
वहीं पे है स्टेयर्स पे। हाँ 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 एक नॉक है आज को। वो रहा रिवाइव कर रहा है। किल चुराया क्या तूने?
और यहाँ पे मुझे एक किल कम मिलती है क्योंकि ये जो पीछे बंदे बैठे पड़े हैं ऊपर में यार, ये एक बंदे को नॉक कर देते हैं अंदर।
मैं हील करता हूँ।
और यहाँ पे मैं एक बार फिर से बोटो वाली हरकत करते हुए सिर्फ डैमेज दे पाया, लेकिन बंदा ठिलके नहीं दिया। लेकिन देखो मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं होती अभी, क्योंकि मुझे क्या लग रहा होता है मैं घर पे बैठा हूँ और ज़्यादातर टाइम क्या होता है आखिरी जोन में अगर घर है तो वहीं पे आखिरी जोन बनता रहता है। लेकिन जब किस्मत में लिखा नहीं होता ना किल और chicken, तो भाई कुछ भी कर लो बंदे नहीं ठिलते और chicken नहीं होता। खैर यहाँ पे अभी पता चलता है कि यार हमारे पीछे भी बंदे बैठे पड़े हैं, तो मैं नेट लूट फेंकता हूँ उन पे।
अब देखो, भले ही मैंने नेट किए, अंधा नेट किया, सस्ता नेट किया, कोई नहीं ठिला, लेकिन अगर वो लोग नेट करने पे आएँगे ना भाई, तो हम में से कोई ना कोई जरूर नॉक हो जाएगा, क्योंकि ये घर वैसे इतना छोटा है यार और ज्यादा जगह भग भी नहीं सकता मैं। बाहर कूदूँगा, बाहर वाले बंदे मार देंगे, अंदर रहा तो यार नेट से ठिल जाऊँगा। तो मैं यहाँ पे आके लेट जाता हूँ और पीछे मुझे बंदे भगते हुए दिखते हैं, तो निकालता हूँ मैं अपनी AWM। और वहाँ पीछे पे न जाने कितने बंदे फैले पड़े हैं बिल्कुल। एक बंदा एम के चौदह से पता नहीं किसी को पेल रहा होता है, उसको तो मैं नॉक करता हूँ, लेकिन पेटी नहीं बना पाऊँगा क्योंकि यार उसके सारे टीममेट वहीं कहीं बैठे पड़े हैं और भग भुग के रिवाइव वगैरह दिया जाएगा और स्मोक भी बनने चालू हो गए हैं। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यार जोन भी धोखा दे ही चुका है, ओपन में बना है जोन बिल्कुल, और गाड़ी के नाम पे हम पे कद्दू कुछ नहीं है अभी।
ओ भाई नीड मैं नीचे जा रहा हूँ। भाई नीड ने
और जिस हिसाब से ये लोग जिंदा है ना यहाँ पे, एक बंदा भग रहा है, एक बंदा नोक पड़ा है, एक बंदा पत्थर के बगल में है, तो यार मुझे लग रहा है पूरी स्क्वाड बैठी पड़ी है वहाँ पे। अब देखो अगर मैंने पेटियाँ नहीं बनाई ना तो हमारे लिए बहुत दिक्कत होने वाली है, क्योंकि वो लोग वहाँ लेटे पड़े होंगे, बैठे पड़े होंगे और हमें ओपन से जाना पड़ेगा।
अबे यार।
और यहाँ पे यार नॉक करके ज्यादा फायदा नहीं हो रहा है, मैं बंदे नॉक कर रहा हूँ, वो बंदे रिवाइव पे ले हैं। और इस सबसे बस एक ही चीज हो रही है यार, गोलियाँ बर्बाद और टाइम बर्बाद। और यहाँ पे मैं भग भी नहीं सकता क्योंकि यार हमारे पीछे ही बंदे बैठे पड़े हैं और जैसी भगना क्या मैं नीचे भी कूदूँगा वो लोग हमारी पेटियाँ बना देंगे।
क्या गया? हाँ घर के पीछे।
तो करना क्या है यार, अब जो भी होगा जोन के आने के साथ ही होगा, क्योंकि जोन जब आएगा तभी ये पीछे वाले बंदे हिलेंगे और तभी हम जोन में जा पाएँगे।
घर के राइट में। भाई ये तो नीड कर रहा है। पीछे वाला गया।
और आखिरकार जाके यार पीछे वाला बंदा ढिलता है और साथ ही साथ मैं राइट वाले बंदे को भी पेल देता हूं। ये वही बंदा है जो पहले सपरे से बच गया था, लेकिन यार इस बार पकड़ ही लिया भाई को। अब देखो दिक्कत क्या है, ये बंदे जोन में बैठे पड़े हैं और शकल के नाम पे ये लोग कद्दू कुछ नहीं दिखाएँगे। तो जितने भी स्मोक वगैरह होते हैं मैं फेंक देता हूं और जैसे तैसे करके पहले जोन में घुसता हूं और उसके बाद जो जोन बनता है यार वो भी अपने को धोखा दे देता है। खैर यहाँ एक गाड़ी पड़ी होती है तो मैं खड़ा हो जाता हूँ यहाँ के।
और अब दिक्कतें और भी बढ़ गई है, लेकिन कोई नहीं यार, अभी भी मौका होता है क्योंकि हम भी दो हैं वो भी दो हैं, क्या पता हम पेल जाए उन्हें। लेकिन देखो क्या होता है।
चलो। ओ भाई नीचे से मार रहा है वो। यार। अबे तुझे जाना पड़ेगा। टायर फोड़ना था भाई।
<clears throat> बहाना टाइम। तो यार सबसे पहला बहाना मैं देना चाहूँगा यार, हाथ में पसीना आ गया। क्या ही किया जाए भाई, गर्मी बढ़ रही है, हाथ में पसीना आ गया, भाग नहीं पाया मैं आगे। और दूसरा बहाना ये है यार कि यार जोन ही नहीं बना अपने पे। पहले घर पे जोन नहीं बना, लेकिन जैसे तैसे करके गाड़ी के कवर में आए, उसके बाद यहाँ पे भी जोन नहीं बना। मतलब जोन वही बनेगा जहाँ पे बाकी बंदे बैठे पड़े हैं अपने को छोड़ के। तो देखो आखिर तक मैं बोट की हरकतें कर रहा होता हूँ, है ना, दोनों बंदों को डैमेज दिया भाई, एक बंदा नो को के नहीं दिया, उसके ऊपर से जोन ने मेरे को पेल दिया। और साथ ही साथ तांबे पे सुहागा करने के लिए यार हमारे भाई पहले ही नोक हो जाते हैं, वो भी कैसे यार, गाड़ी के नीचे से गोलियाँ आती हैं। खैर वो सब छोड़ो यार भाई लोग, कोई नहीं, इस बार नहीं कर पाए, आगे करेंगे, केडी नहीं गिरी, दिक्कत नहीं है ज्यादा। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते एक एच बेट चेकआउट करना मत भूलना और मुझे मेंशन जरूर करना रजिस्टर करने के बाद, क्योंकि हर दो दिन में यार एक लकी विनर को एक गिफ्ट कार्ड मिलेगा गूगल का। और यार जाते जाते कमेंट जरूर करना कि क्या मैं कर सकता था कि मैं chicken कर पाता यहाँ पे। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, बाय बाय।